स्तुति महिमा ईशु प्रभु जी गाते आते हैं तुझ पास jeevan jal के प्यास एक ही तो है आस जग निर्माता मुक्तिदाता jeevan jal देखा jeevan jal देखा jeevan jal देखा।
प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम पर प्रेम भरा नमस्कार। प्रभु की आसीम करुणा से पिछले पाँच साल से शुभ संदेश चैनल द्वारा प्रस्तुत किए इस jeevan jal कार्यक्रम में आपका स्वागत करते हैं। यह कार्यक्रम बहुत प्रियजनों के जीवन में प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके उद्धार पाने और मसीह जीवन के लिए एक आशीष का कारण हो गया है। प्रभु की महिमा हो। परमेश्वर का वचन कहता है, क्या ही धन्य है हर एक जो यहोवा का भय मानता है और उसके मार्गों पर चलता है। यही इस jeevan jal कार्यक्रम का उद्देश्य है कि आप अपने परिवार के साथ परमेश्वर के वचन में सच्चाई का मार्ग एवं प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा सच्चाई का जीवन अनुभव कर सके। आपके और आपके परिवार का उद्धार और आशीष का कारण ठहरे, यही हमारी प्रार्थना है। इस कार्यक्रम का लाभ उठाते हुए आप इस विषय में जरूर अपने पड़ोसी और प्रियजनों के सूचित करें। साथ ही करस्पॉन्डेंट के माध्यम द्वारा मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में बाइबल का अध्ययन भी कर सकते हैं। प्रभु का वचन सुने और आशीष पाए। आमीन।
jeevan jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को जगत के उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में नमस्कार। यूहन्ना अध्याय सात और पद सैंतीस में पवित्र शास्त्र वचन में ऐसा लिखा हुआ है, यीशु ने लोगों को पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर विश्वास करेगा उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियाँ बह निकलेगी। क्या आप जीवन में प्यासे हैं या सच्चाई की तलाश में हैं? प्रभु यीशु मसीह आपके प्यास को बुझाना चाहते हैं, आपके सवालों का जवाब देना चाहते हैं। तो आइए आज परमेश्वर के संदेश सुनने से पहले अपने मनों को तैयार करें और इस मधुर संगीत का आनंद उठाइए।
गाऊँगी मैं तेरे ही गीत, यीशु तू है महान। तेरा ही नाम मेरे मसीह, लेती हूँ सुबह और शाम। गाऊँगी मैं तेरे ही गीत, यीशु तू है महान। तेरा ही नाम मेरे मसीह, लेती हूँ सुबह और शाम। हो हो। जब मैं गुनाहों में पड़ी, तेरे प्रेम से मैं दूर थी, तेरे सन्मुख आने के लायक मैं कदापि योग्य न थी। जब मैं गुनाहों में पड़ी, तेरे प्रेम से मैं दूर थी, तेरे सन्मुख आने के लायक मैं कदापि योग्य न थी, पर तू ही मेरा सहारा बना, अपने पास मुझे बुलाया। इसलिए मसीहा होठों से अपनी स्तुति तेरी करूँगी, गाऊँगी मैं तेरे ही गीत, यीशु तू है महान।
दर्शकों, क्या हाल है आपका? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब ठीक हैं और खुदा ने आपको अपनी बड़ी रहमत और बड़ी दया से आपको संभाल के रखा है। और हमारी यही प्रार्थना है कि आप सब लोग सही सलामत रहें, परमेश्वर के अनुग्रह में रहें और उसकी दया का मज़ा आप रोज़ उसका लुत्फ़ उठाएँ, क्योंकि याद रखें उसकी दया, His mercies are new every morning. रोज़ हमारे प्रभु यीशु मसीह और परमेश्वर की दया अपरंपार है और नई है हमारे लिए। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, ख़ास तौर से जो हमारे भाई लोग हैं, अंकल जी हैं और जो हमारे नौजवान हैं, आ, क्या कभी आपने देखा है किसी साड़ी की दुकान में जाकर, ख़ास तौर से अगर आपकी वाइफ को अगर साड़ी खरीदनी हो और वो भी अपनी मनपसंद साड़ी खरीदनी हो, या आपकी मम्मी को खरीदनी हो, या आपकी आंटी को, या आपकी सिस्टर को, आ, या दादी को खरीदनी हो, ख़ास तौर से वाइफ को, तो आप गए उनके साथ, आप बैठे हो यूँ करके, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, क्या हो रहा है भाई? ये हो रहा है, देखिए, हाँ बाबू जरा ये, ये, ये वाली मरून साड़ी लाइए, मरून। दोस्तों, क्या आपके साथ ऐसा हुआ है कि दो तीन घंटे के बाद एक साड़ी आपकी वाइफ ने या आपके बहन ने, आपकी मम्मी ने खरीदा और आप चुपचाप ही बैठे रहे हो? दोस्तों, हम जब जाते हैं मार्केट में, ख़ास तौर से जो लेडीज़ होती हैं, मानना पड़ेगा उनको आई ऑफ डिटेल है, वो बारीकी से हर एक चीज़ को देखती है और कुछ भी उनमें कुछ खलल या कोई फॉल्ट दिख जाता तो एकदम वापस कर देती है। कई दफ़ा तो चीज़ खरीदने के बाद भी, ख़ास तौर से आजकल अमेज़ॉन है, फ्लिपकार्ट है, लोग जब चेक करते हैं वापस इमीडिएटली रिजेक्ट कर देते हैं। दोस्तों, मैं एक दिन, अभी हाल ही की बात है, मैं गुजर रहा था, वो मैंने कचरे का डब्बा देखा, कचरे का डब्बा, डस्टबिन, और मैंने देखा बड़ी गंदगी है वहाँ पे। और उस गंदगी में से मैंने देखा कि क्या कोई रईस आदमी, कोई बहुत अमीर आदमी, रिच मैन, क्या उस गंदी सी जगह में जाकर उस कूड़े में से क्या कोई चीज़ निकालेगा और अपने जेब में रख के जाएगा और अपना बनाएगा? नामुमकिन। आप कहोगे वो तो गंदी चीज़ है, इन्फेक्शन है, ये तो कीटाणु होंगे उसमें, ये तो कौन जाएगा ऐसी गंदी जगह में? कोई झाड़ू वाला होगा या कोई जमादार होगा या कोई ऐसा कोई बेचारा, अ, लेबर होगा, वही जाके चीज़ें उठाएगा गंदगी है। दोस्तों नहीं होगा ना ऐसे, बिल्कुल ऐसी मेरे अजीज़ों, जब हम जाते हैं मार्केट में, हमें चाहिए सबसे बेहतरीन प्राइस और सबसे बेस्ट डिस्काउंट और ख़ास तौर से सबसे बेहतरीन चीज़ जिसमें कोई फॉल्ट ना हो, कोई दाग ना हो। कई दफ़ा कुछ चीज़ें खरीदी हो आपने जिसमें दाग हो और प्रॉब्लम हो, आपने वापस कर दी हो। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कोई गंदी बेकार चिथड़ा थोड़ा ना कोई खरीदेगा। आपने देखा है कि किसी साड़ी की दुकान में कोई गंदा सा पोचा खरीद के जा रहा हो या गंदे सा चिथड़ा खरीद के जा रहा हो? नहीं, कोई गंदी चीज़ और बेकार चीज़, यूसलेस चीज़, कबाड़ चीज़ के लिए कोई पैसा नहीं खर्चेगा। पर दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि एक राजा जो शहंशाहों का शहंशाह है, वो आया इस पापी बाजार में। हाँ सुनिए सुनिए, गौर फरमाइए, इस पापी बाजार में वो शहंशाह आया जो पूरी जगत का मालिक है, और वो आया उस कूड़े के ढेर में और उसने मुझको ढूंढ लिया और मुझको चुन लिया, मुझे चूज करा उसने और एक बड़ी, इतनी बड़ी कीमत चुकाई, कुछ हज़ार रुपए नहीं जो हम साड़ी खरीदते हैं या कुछ सामान खरीदते हैं, या कुछ लाख रुपए जो गाड़ी वाड़ी खरीद ली आपने, या मोटरसाइकिल खरीद ली, या घर खरीद लिया एक दो करोड़ का, वो आया और ऐसी कीमत दी उस चिथड़े के लिए, उस गंदी गलीज सामान के लिए जो कूड़े के लायक था और कूड़े का ढेर जिसमें थे हम, वो शहंशाह, वो राजा, वो प्रभु, वो आया हमारे बीच में और हमारी गंदगी में चल के आया और उसने मुझ जैसे गुनहगार को उसने चुन लिया। मेरे अजीज़ों, एक बड़ी खूबसूरत वर्स है, एक बड़ी खूबसूरत वर्स। अगर आपके पास बाइबल है तो कृपा करके आप उस बाइबल को खोलें, अगर नहीं तो कोई बात नहीं, आप लिखिए और कहीं पे भी कोशिश करें। मैं हमेशा कहता हूँ आप एक बाइबल लीजिए और अगर कुछ भी ना हो तो यूहन्ना सुसमाचार, जॉन की पुस्तक आप प्लीज़ पढ़िए। ये चौथी पुस्तक है नया नियम में, सत्ताईस किताबें हैं, पुराने नियम में उनतालीस, टोटल सिक्सटी सिक्स किताबें हैं बाइबल में। और ये जॉन जो किताब है वो बाइबल का एक निचोड़ है।
और प्रभु यीशु मसीह को आप बड़े नज़दीकी से जान सकते हैं अगर आप यूहन्ना के सुसमाचार को आप पढ़ें। हर एक बाइबल का पन्ना, हर एक लफ्ज़, हर एक आयत, हर एक चैप्टर बेशकीमत है, पर यूहन्ना एक स्पेशल है उन लोगों के लिए जो प्रभु यीशु मसीह को खोज रहे हैं, अपने जीवन के प्रश्नों को खोज रहे हैं और जो चाहते हैं कि वो जाने कि खुदा कौन है और वो क्यों आया उस कूड़े के ढेर पे, वो क्यों आया, उसने वो गंदगी अपने ऊपर क्यों ली, हमारे पाप अपने ऊपर क्यों लिए, और मुझ जैसे गुनहगार, मुझ जैसे पापी को उसने क्यों चुन लिया। ये मेरे समझ के बाहर है। और एक जो वर्स जिसको मैं समझ ही नहीं पा रहा, मैं नहीं समझ सकता, वो है पंद्रहवें अध्याय यूहन्ना के और सोलहवां पद, जॉन चैप्टर 15 वर्स 16। और यूँ लिखा है, अंग्रेजी में इस तरह है, you have not chosen me but I have chosen you. अजीब बात है ना, शहंशाहों के शहंशाह, खुदावंद के खुदावंद, जो महान अति पवित्र परमेश्वर देहधारी हुआ, इंसान बन के आया, इस पाप के बाजार में आया जिसमें हम किसी शेल्फ पे नहीं थे, हम तो बिल्कुल नालायक, गंदे, किसी कोई कीमत नहीं थी हमारी, हम गुनहगार पापी लोग। क्यों पापी? क्योंकि परमेश्वर का कलाम खुद परमेश्वर कहता है हर एक ने पाप किया है, हर एक उसकी महिमा से गिरा हुआ है, और हम, और हम में से कोई धर्मी नहीं है। दोस्तों मैं सच कह रहा हूँ, आप सोचिए इसके बारे में। हाँ ठीक है, आप लोगों की मदद करते हैं, आपने शायद लोगों की हेल्प करी, किसी को एडमिशन दिलवा दी, किसी को आपने पैसे दिए, आपने किसी की हेल्प करी, ठीक है, मैं मानता हूँ। पर हमारे अंदर जो सेल्फ है, स्वार्थ है, हमारा जो घमंड है, हमारे अंदर जो हृदय है, जो ढोंगी है, दुष्ट है, सब प्रकार के बुरे विचार आते हैं हमारे मन में। मेरे अजीज़ों, किसी ने कहा कि कोई ऐसा कोई चिप हो जो हमारे दिमाग में लग जाए और किसी सिनेमा थिएटर में हमारे विचार लोग देखें सेवेंटी एम एम स्क्रीन पे या फुल डॉल्बी सिस्टम में, क्या आप चाहोगे कि लोग आपके विचार जानें? क्या आप चाहते हो कि आपके विचार किसी सिनेमा की स्क्रीन पे आए? नहीं, नहीं मेरे अजीज़ों, नहीं। मैं कह रहा हूं कि कोई भी दुनिया में ऐसा नहीं जो चाहेगा कि उसके गंदे वाहियात विचार और इमेजिनेशंस, तसव्वुर जो हैं उसके, जो दुष्ट हैं, लोग जान सके। पर याद रखें, खुदावंद परमेश्वर को हर एक चीज पता है, एक एक विचार आपका पता है, एक एक जो लफ्ज आपने इस्तेमाल किया है, एक एक विचार जो आपके मन में कंसीव हुआ है, वो खुदावंद को पता है और उसके रिकॉर्ड में सब कुछ रिकॉर्ड हुआ है। बाइबल कहती खुल जाएँगे किताबें उस दिन जब हिसाब होगा। हमें नहीं मालूम दोस्तों, एक दिन आने वाला है, वो कब आएगा वो दिन मुझे मालूम नहीं, पर परमेश्वर का कलाम बताता है कि एक दिन हर एक को हिसाब देना ही पड़ेगा। किताबें खुल जाएँगी दोस्तों। एक एक जो बुरा शब्द आपने बोला, जो झूठ बोला, जो बुरे विचार आपके मन में आए हैं, जो लालच, जो घमंड, जो ईर्ष्या, जो जलन, जो आपने अपनी आँखों से बुरी नजर किसी औरत की तरफ देखी और व्यभिचार आपने किया, जो खुदा के कलाम में लिखा है, वो एक एक चीज, एक एक बुराई, एक एक गुनाह आपका खुदा को पता है। और बाइबल बताती है हर एक ने पाप किया है, हर एक उसकी महिमा से गिरा हुआ इंसान है। खुदा कहता है जब मैं इस दुनिया की तरफ देखता हूं तो कोई नहीं है जो नेक है, कोई नहीं, कोई ऐसा नहीं जो मेरे, मेरे भय में चल रहा है, कोई ऐसा नहीं जो धर्मी है। नहीं दोस्तों, हम गुनहगार हैं, हम पैदा ही गुनहगार होते हैं। पाप का बीज है हम में। छोटे बच्चे को कोई सिखाता है कि झूठ बोले? छोटे बच्चे को सिखाता है कि कोई आप चीजें छुपाएँ या आप चोरी करें? कोई माँ बाप नहीं सिखाएगा उसको। ये कैसे सीख लेता बच्चा बुरी तरह बोलना, गाली देना और सब गंदी गंदी बातें करना, ईर्ष्या करना, घमंड करना, जलन करना, झगड़े करना, झूठ बोलना। ये पाप का बीज है मेरे अजीजों। जब हम बढ़ते हैं तो वो फल लगने लग जाते हैं बच्चे में। वही चीज हमारे साथ हुआ है। सोचिए इसके बारे में। और अगर इन पापों में हम मर जाएँगे तो हम स्वर्ग में नहीं जाएँगे। खुदा का कलाम बताता है और परमेश्वर बताता है हम नहीं जाएँगे स्वर्ग। और, और कहाँ जाएँगे फिर? वो आग की झील है जो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, जिसका कीड़ा कभी मरता नहीं है और आग और गंधक से वो जलता रहता है। द लेक ऑफ फायर, जिसको जहन्नुम कहते हैं, जिसको नर्क कहते हैं। खुदा नहीं चाहता कि आप उसमें जाएँ। दोस्तों, क्यों जाना चाहते हैं आप? क्या उसी कूड़े के ढेर में रहना चाहते हैं आप? अगर उन्हीं पापों में आप रहेंगे तो खुदा का कलाम बताता है कि हम नर्क में चले जाएँगे। दोस्तों, ये अमर आत्मा हमेशा हमेशा के उस रोने के और उस दांतों के पीसने में और उस रिग्रेट में, अनंत काल के रिग्रेट में, अफसोस में, और दोस्तों वो पीड़ा जो आपके समझ के बाहर है, मैं आपको डरा नहीं रहा, मैं एक हकीकत बयान कर रहा हूं। उस जहन्नुम से बचाने के लिए वो, वो परमेश्वर हमारा खुदावंद यीशु मसीह देहधारी हुआ, मानव चोला पहना। क्यों? आपके लिए और मेरे लिए। हम जो उस पापों में पड़े हुए थे, वो आया और उसने एक बड़ी कीमत चुकाई। चलो ठीक है, साड़ी वाड़ी यूँ खरीद ली, आपने पैसे दे दिए, चेक वेक कर लिया। वो आया उस चिथड़े को उठाने के लिए।
उस मैले कुचैले चिथड़े को उठाने के लिए हमारा खुदावंद आया। ओ हमारा खुदा कितना मेहरबान है, कितना दयालु है, कितना प्रेमी है। मैं आपको वर्णन में डाल नहीं सकता, मैं अपने लफ्ज़ों की बंदिश में उसको ला नहीं सकता कि हमारा खुदावंद कितना दयालु है। क्या देखा उसने, क्या देखा, ना कोई लियाकत ना खूबी, क्या देखा, क्या देखा उसने। सबने गुनहगार को जब नजरों से गिरा दिया, तूने ए मसीह मेहरबान अपने गले लगा लिया। जो क्रूस पे कुर्बान है वो मेरा मसीहा है, हर जख्म जो उसका है वो मेरे, मेरे गुनाह का है। दोस्तों, उसने कीमत चुकाई सूली पर अपनी जान देकर। हाँ जी, हाँ, बेकार थे हम, हमारी कोई कीमत नहीं, नर्क में फेंकने के लायक हम गुनहगार लोग। उसने वो कीमत चुकाई, अपनी जान देकर अपना लहू बहाया, वो कुर्बान हुआ, वो मेमना बना, परमेश्वर का मेमना बना जो हमारे गुनाहों को उठा कर ले गया, वो सलीब को उठा कर ले गया गोलगोथा तक, उस पहाड़ी तक। हमारे पापों का बोझ अपने ऊपर ले लिया, हमारे गुनाहों को ले लिया अपने पर, और उसने वो सज़ा, परमेश्वर के क्रोध की सज़ा, उसका गज़ब उसने गोया की प्याले के, वो गज़ब का जो प्याला था खुदा का, आखिरी बूंद तक पी लिया दोस्तों, और अपने लहू का एक एक कतरा बहा दिया। दोस्तों, बाइबल बताती है कोई नाशवान चीज़ें जैसे सोना चांदी से हमारा उद्धार नहीं हुआ, परंतु उस बेशकीमत प्रेशियस ब्लड, बेशकीमत लहू से जो प्रभु यीशु मसीह का है। दोस्तों, क्या कीमत चुकाई उसने, क्या कीमत चुकाई। दोस्तों, मुझे याद आ रहा है, मैंने एक छोटी सी फिल्म देखी जिससे मैं बहुत मुतासिर हुआ। वो ये है कि एक कपल है, एक मियाँ बीबी है, उनके पास बच्चे नहीं थे, तो एक ऑर्फनेज में जाते हैं, अनाथालय में जाते हैं वो, और वहाँ जाते हैं तो वहाँ के जो इंचार्ज थे वो अलग-अलग कमरों में उन्होंने बड़े खूबसूरत बच्चों को दिखाया। कईयों के बड़े अच्छे घुंघरूले बाल, कईयों की आंखें बिल्कुल खूबसूरत आंखें, कई बच्चों की इतनी बड़ी-बड़ी आंखें और जैसे बादाम जैसी आंखें, और कई जो मुस्कुराते थे तो एक डिम्पल पड़ता था। कई बड़े-बड़े गोरे, बड़े ब्यूटीफुल फेयर बच्चे दिखाए उन्होंने, खूबसूरत गोरे बच्चे, और कई गोल मटोल, कई खूब खेल रहे हैं, हंस रहे हैं, और कईयों के बड़े खूबसूरत बाल हैं, बड़े अच्छे खूबसूरत बच्चे दिखाए। तो वो जो उनकी वाइफ थी, उन्होंने यहाँ देखा वहाँ देखा, बड़े अच्छे लगे बच्चे, बहुत खूबसूरत बच्चे, अलग-अलग एज के बच्चे थे। फिर उन्होंने देखा दूर एक, एक कमरे में खिड़की के पास एक पालना है, ए-, एक कॉट में उन्होंने देखा कि वो बच्चे को नहीं आप दिखा रहे, क्या वो बच्चा क्या उस वो नहीं इनके बीच में? उन्होंने कहा नहीं मैडम, ऐसा है कि वो ज़रा बच्चा ठीक नहीं है, आप, आपको पसंद नहीं आएगा उसको, इसलिए हमने अलग ही रखा। ये बच्चे ज़रा अच्छे तंदुरुस्त हैं, वो थोड़ा बीमार है। अच्छा, वो लड़की है, वो, वो बीमार है, इसलिए बच्ची है ना, जब हमने उसको लिया था तो ऐसी थी वो, किसी ने उसको छोड़ दिया था यहाँ पे। तो वो जो हस्बैंड वाइफ थे ने कहा हम देखना चाहते हैं, तो उसकी वाइफ ने इंसिस्ट किया कि नहीं मैं देखूंगी ज़रूर। तो वहाँ पे गए वो दोस्तों, वो जब देखे तो पीछे हो गए वो। उस छोटे से बच्चे को एक ख़ास किस्म की बीमारी है जो दुनिया में बहुत थोड़े से लोगों को होती, कोई इलाज नहीं दोस्तों, उनका कोई इलाज नहीं। और पूरा फेस बिगड़ा हुआ था उसका, उसको उस चमड़े की कोई ऐसी बीमारी है, स्किन डिजीज़ है, जो दूसरों को छूत की बीमारी नहीं है, लग नहीं सकती, पर पूरा का पूरा स्किन उसका बिल्कुल ही ऐसा झुलस रहा हुआ था और उसके दांत ऐसे करके जबड़ा दिख रहा था, सारे मसूड़े दिख रहे थे और आंखें अजीब सी यूं करके हुई और इतनी भयानक शक्ल थी उस बच्ची की, बाल भी इसके ठीक नहीं, और छोटा सा बच्चा जो बिल्कुल ही उसका पूरा शरीर झुलसा हुआ था बिल्कुल ही, और बिल्कुल ही भयानक टाइप का अगली बच्चा था वो। तो उसके वहाँ के जो इंचार्ज ने कहा देखिए सर सॉरी, मैं इसलिए नहीं दिखाना चाह रहा था आपको कि कोई इसको पसंद नहीं करता, इसलिए हम उसको अलग ही रखते हैं, इसको कोई ख़ास बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं है। आपको पता है मेरे अजीज़ों, मैंने जब देखा तो मेरा दिल भर आया। उन दोनों हस्बैंड वाइफ ने, ख़ास तौर से उसकी वाइफ ने कहा हम इसी बच्चे को लेंगे जिसको सब रिजेक्ट करते हैं। और उस बच्चे को उठाया, उन्होंने अपने गोद में लिया और उसको चूमा, और उस बच्चे के चेहरे पे, उस छोटे से बेबी के चेहरे पे एक मुस्कुराहट खिल गई, उसकी आंखें खुल गईं और दोनों हस्बैंड वाइफ ने उसको बड़ा प्यार किया और उसको गोद ले लिया। दोस्तों, हम भी बिल्कुल उस कोने में हैं, उस अंधकार में हैं। वो आया, हम रिजेक्टेड हैं, हम कंडेम्ड हैं, हम पहले से कंडेम्ड हैं, हमारा कोई, कोई नहीं हमें पसंद करता दोस्तों। पर वो मालिक ये धरती और आकाश का, वो खुदा जो प्रेम सागर है, वो जो दया सागर है, वो आया और उसने आपको और मुझे चुन लिया। न, मत पूछिए, मत पूछिए क्या देखा मुझ में, क्या था हमें, नहीं कुछ नहीं, कुछ नहीं दोस्तों, कुछ नहीं। उसमें लिखा है I have chosen you, मैंने तुम्हें पहले चुन लिया है। और अगर हम यो पहले यूहन्ना की पत्री में देखें, यूहन्ना ने यह भी लिखा कि मैंने तुमसे पहले प्यार किया है। क्या देखा प्रभु आपने कि मुझसे प्यार करोगे? क्या देखा कि मुझे चुनोगे? हम जब चीज़ें चुनते हैं तो बेस्ट लेते हैं, पर जब खुदा ने चुना तो सबसे वर्स्ट सिनर, सबसे गया गुजरा गुनाहगार खुदा ने गले लगा लिया। दोस्तों, क्या कोई आपसे ऐसा प्यार करेगा? वो लड़की अब बड़ी हो गई है, वो छोटी बच्ची, और वो सब लोगों को बताती है कि कैसे उसके माँ-बाप ने उसको वो प्यार और वो इतना प्यार दिखाया कि अब वो पढ़ती है स्कूल में और वो लोगों को बताती है कि हमारे मेरे माँ बाप सबसे बेस्ट हैं। दोस्तों, हमारा फादर, हेवनली फादर, हमारा प्रभु यीशु मसीह सबसे बेस्ट है। जिसको कोई नहीं चुनेगा वो चुनेगा। अगर आप सोचते हैं कि आपको कोई प्यार नहीं करता, प्रभु यीशु मसीह आपसे प्रेम करते हैं, बेइंतहा प्रेम करते हैं और वो चाहते हैं कि आप नर्क में ना जाएं, आप उसको ग्रहण कर लें और उस कूड़े के ढेर से वो उठाएगा और ना केवल अपना बनाएगा और अपने दिल के पास रखेगा। दोस्तों, वो आपसे बहुत प्यार करता है। खुदा का कलाम कहता है, आई हैव चोजन यू. और 19वें पद में लिखा है, 15वें अध्याय में, I have chosen you out of the world. इस दुनिया में से मैंने तुम्हें चुन लिया अपने लिए, मैंने वो कीमत दे दी है और आप मेरे हो। दोस्तों, आज है समय, अपना दिल दे दीजिए उसको, अपने गुनाहों से तौबा कर लीजिए और उसको ग्रहण कर लीजिए। अगर आपके मन में खुदा ने आज आपसे बातचीत करी है, अगर आज खुदा ने आपसे बातचीत करी है, मन को कठोर ना करे और ये दुआ आप मेरे पीछे उद्धार की, पश्चाताप की मेरे पीछे दोहराइए और यूं बोलिए, प्रभु मैं गुनहगार हूँ, मैं पापी हूँ, मैं अंगीकार करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ कि आप मेरे गुनाहों के लिए सलीब पर मारे गए, गाड़े गए, तीसरे दिन जी उठे। आप जीवित हैं प्रभु और जीवित ही स्वर्ग में गए और आप दोबारा आएंगे मेरे लिए। प्रभु जी मेरे दिल में आइए, मेरे पाप क्षमा कर दें, मेरे पास कोई लियाकत, कोई खूबी नहीं, मैं गुनहगार हूँ प्रभु, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो और मेरे पाप क्षमा करो। मैं आज आपको अपना उद्धार करता प्रभु करके ग्रहण करता हूँ। प्रभु जी मुझे अपना लीजिए। ये विश्वास की प्रार्थना मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगता हूँ, आमीन। अगर आपने ये प्रार्थना करी है तो आज आप अडॉप्टेड हैं, उसने आपको गोद ले लिया और अपना बना लिया है, अपना बना लिया। आप उसके परिवार के सदस्य, मेरी जैसे आप भी हैं। Welcome to the Lord's family. उस खुदावंद प्रभु यीशु मसीह के परिवार में आपका खुशामदीन, आपका वेलकम है। गॉड ब्लेस यू. परमेश्वर आप सब लोगों को बेहद आशीष दे। याद रखें, उसने तो आपको चुना है, क्या आप नहीं चुनोगे उसको? Thank you, God bless you.
अगर परमेश्वर ने इन वचनों के द्वारा आपसे बात किया है और आप इस विषय पर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हो या किसी प्रार्थना के विषय को बांटना चाहते हो, निस्संदेह हमसे संपर्क करें। हमारा पता jeevan jal, नव भावना बिल्डिंग, चार दो दो S V S road, post box number एक नौ एक छः एक, प्रभा देवी, मुंबई चार शून्य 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 दो पाँच। प्रार्थना एवं मुफ्त बाइबल करस्पॉन्डेंस के लिए हमें संपर्क करें। अपना नाम और पूरा पता तुरंत एसएमएस करें। मोबाइल नंबर सात सात एक शून्य शून्य छः पाँच एक एक पाँच। Email ID gospel broadcast at the rate Yahoo dot com. Web address W W W dot L W G B dot org. Youtube Jeevan Jal T V at the rate YouTube. Jeevan Jal कार्यक्रम को हर सोमवार शाम साढ़े छः बजे, हर बुधवार शाम साढ़े छः बजे और शनिवार रात नौ बजे इसी चैनल पर आप देख सकते हैं। धन्यवाद।